हेलो गाइस, मैं रोहित प्रजापति आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं MATHS.BEGINNER CLASSES में। तो फ्रेंड्स, हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, Ratio and Proportion. अभी हम केवल क्या बता रहे हैं आप लोगों को, Ratio बता रहे हैं, यानी कि अनुपात। अभी हम आपको केवल अनुपात समझा रहे हैं, आगे जाकर क्या बताएंगे, समानुपात। अभी हम Ratio का ही क्वेश्चन आपको केवल समझा रहे हैं, Ratio का क्वेश्चन कॉन्सेप्ट भी बता रहे हैं और कॉन्सेप्ट से ही ट्रिक निकलता है वो भी आपको समझा रहे हैं। कोई अलग से हम ट्रिक नहीं लगाएं। आप खुद आप नोटिस किए होंगे पिछले जितने क्वेश्चन बताएं, कहाँ से बताएं, सब कॉन्सेप्ट से ही निकाल कर डायरेक्ट हम ट्रिक बनाएं। तो इतना माइंड में अपने सेट कर लीजिए, कभी भी ट्रिक के पीछे मत भागिए, कॉन्सेप्ट सीखिए पहले। कॉन्सेप्ट अगर क्लियर होगा तो ट्रिक उसी से निकलेगा। तो गाइस देखिएगा, अब हम जितना भी क्वेश्चन बताएंगे सब एकदम कॉन्सेप्ट तो क्लियर होगा, एक कॉन्सेप्ट ही ट्रिक निकलता है। हम और जितना कोशिश करेंगे मेरा एकदम शॉर्ट से शॉर्ट, यानी कि विद इन तीस सेकंड के अंदर हम क्वेश्चन निकाल दें, बीस सेकंड के जैसे क्वेश्चन रहे वैसे हम जल्द से जल्द आंसर लाने की कोशिश करेंगे। तो गाइस चलिए अब हम लोग बिना देरी किए अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन के साथ साथ ही क्या बता रहे हैं, यानी कि Ratio तो स्टार्ट हो गया, अब इसी पे लेवल का किस तरीके से क्वेश्चन बनता है वो सब बताएंगे और क्वेश्चन से क्या हो जाएगा, आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा और शॉर्टकट ट्रिक भी बताएंगे। तो गाइस अब चलिए हम लोग बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस
देखिए आपकी स्क्रीन पर फर्स्ट क्वेश्चन आ रहा होगा और ये क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए। दिया है यदि x बराबर वन बटे थ्री वाई और y बराबर एक बटे टू जेड, तब एक संबंधे y संबंधे z का वैल्यू ज्ञात कीजिए। और इसको तो इक्वेशन को आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ अगर y को इधर पंचांतर करेंगे तो x बटे y इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन बटे थ्री, और यहाँ से क्या करेंगे y बटे z इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन बटे टू। यानी अब x y z का वैल्यू पूछ रहा है। देखिए कितना आसानी से क्वेश्चन को हम कर रहे हैं दो स्टेप में। अब देखिए पूछ क्या रहा है, x संबंधे y संबंधे z, तो ये अनुपात ही तो है। तो एक संबंधे y का अनुपात क्या दिया है, एक Ratio थ्री, y संबंधे z का अनुपात क्या दिया है, एक Ratio टू, तो वन Ratio टू। बस हो गया क्वेश्चन, हो गया है। अब इसको आप सॉल्व कर दीजिए इजी से। देखिए तीन का कोई पड़ोसी नहीं होता है तो हम इस तीन ही इसका काम कर देगा जेड का। देखिए अब एक्स का यहाँ कोई पड़ोसी नहीं तो एक इसका काम कर देगा। यही बस इस क्वेश्चन में कॉमन सेंस लगाना है। अब क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है, अब कुछ नहीं है। तीन दूना छः, तीन एक करने तीन, एक एक करने एक, हो गया। बताइए कितना इजी क्वेश्चन था, कितना इजी क्वेश्चन है। अब ऐसे ये क्वेश्चन पूछा है किसमें, cgl exam में।
सीएचएसएल एग्जाम में पूछा है, सीपीओ एग्जाम में पूछा है, एमटीएस एग्जाम में पूछा है, हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा हुआ है। अब नहीं विश्वास हो रहा तो जाइए कोई भी बुक खोल के देख लीजिए, किरण का हो चाहे आर एस अग्रवाल, किसी भी बुक को खोल के आप चेक कर लीजिए क्वेश्चन पूछा हुआ है एग्जाम में। तो गाइस एकदम आप टेंशन फ्री रहिए, हम क्वेश्चन कौन सा ले रहे हैं, सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ले रहे हैं, ताकि जो भी एग्जाम में पूछा हुआ है, ताकि आपको ये डाउट एक भी ना रह जाए कि हम जो कॉन्सेप्ट बता रहे हैं आपका क्वेश्चन नहीं हो पा रहा। सो गाइस अब चलिए बिना देरी के चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो गाइस देखिए आपकी स्क्रीन पे नेक्स्ट क्वेश्चन दिख रहा होगा, यदि एक संबंध वाई का वैल्यू कितना दिया, तीन संबंध वन, तो इसका वैल्यू ज्ञात करना है। तो ये भी क्वेश्चन बहुत ईजी है, बस इसका तो इसको हम कैसे लिखते हैं, एक्स बटे वाई बराबर तीन बटे एक, यानी कि एक्स का वैल्यू तीन हो गया और वाई का वैल्यू वन हो गया, बस इसमें पुट कर देना है। तो देखिए एक्स का वैल्यू क्या है तीन, तीन का क्यूब करेंगे तो क्या होगा, ऐसे तीन का अगर क्यूब कर दीजिए, तीन का क्यूब करेंगे, अब माइनस वाई का वैल्यू कितना है वन, वन का क्यूब करेंगे तो वन ही होता है, बटे अब देखिए एक्स का क्यूब क्या दिया, एक्स का वैल्यू तीन दिया है, तीन का क्यूब कर दीजिए यहाँ पे, उसके बाद क्या है प्लस वन का वाई बराबर क्या है वन, वन का क्यूब करें तो वन ही होता है, फिर इसको आप सॉल्व कर दीजिए, तीन का क्यूब क्या होता है सत्ताईस, अब माइनस वन बट फिर तीन का क्यूब करेंगे सत्ताईस, अब प्लस वन, सत्ताईस में सत्ताईस और एक जाएगा तो क्या होता है छब्बीस बटे सत्ताईस एक क्या होता है अट्ठाईस। अब इसको और काट के सॉल्व कर सकते हैं, कैसे कर दीजिए, ये हो जाएगा तेरह और ये क्या हो जाएगा चौदह, यानी कि क्या तेरह बटे चौदह। बताइए कितना इजी है, कितना इजी से प्रॉब्लम को हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। अभी तो हम ये भी नहीं करते, हम इसको यहाँ कुछ नहीं करते और इसको सॉर्ट कर देते। और इसको कैसे सॉर्ट कर सकते हैं, हम डायरेक्ट जानते हैं क्या करते हैं, यही वैल्यू पुट कर देते हैं डायरेक्ट। इसका एक तो वैल्यू यहाँ सत्ताईस करते हैं, सत्ताईस में देख रहे हैं वन होता है, यहाँ छब्बीस कर देते बटे फिर वहाँ देखते हैं अरे यहाँ सत्ताईस हो रहा है, सत्ताईस में प्लस वन जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा अट्ठाईस, और यहाँ काट देते हैं तेरह बटे चौदह। हम डायरेक्ट यही से आंसर ला देते हैं, लेकिन हम आपको बस समझाने के लिए किए हैं, इसी को शॉर्टकट ट्रिक बोलते हैं इसी को, और कोई कोई अलग से शॉर्टकट ट्रिक नहीं आता। कॉन्सेप्ट इज पावर, कॉन्सेप्ट को बहुत ही जरूरी है समझना। ये कॉन्सेप्ट से ही तो आया है, हम समझे तो कॉन्सेप्ट समझिए, उसके बाद शॉर्टकट ट्रिक आप खुद निकालेंगे, ये पूरा मेरे विश्वास की शॉर्टकट ट्रिक आप खुद ही कर लेंगे। सो गाइस अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन करने। ठीक है गाइस, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, और ये क्वेश्चन कल हम आपको बताए थे, लेकिन इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डिफरेंस है, आप इसको थोड़ा ध्यान से देखिएगा। डिफरेंस क्या है, यहाँ सी समंडे डी नहीं है, वहाँ पे क्या था सी समंडे डी था, लेकिन यहाँ उल्टा है डी समझ, और लड़के यही क्वेश्चन को गलती करके आते हैं एग्जाम में, और ऑप्शन भी सेम मिलेगा और आप ट्रिक भी लगा के आएंगे, लेकिन वो क्वेश्चन गलत होगा। ध्यान यही देना है, ध्यान कहाँ पे देना है, यहाँ पे। जैसे उसका मान पुट किया नीचे वैसे ही पुट करना, वहीं पे लोग मिस्टेक कर देते हैं। सो गाइस अब इसको देखिए, इतना हम लंबा नहीं करेंगे आपको। देखिए पहले यहीं से हम इसको हल करके ए संबंध वी का वैल्यू पहले ज्ञात करते हैं। उसके लिए हम आपको कल समझाए थे बेस बराबर कर दिया जाए तो क्वेश्चन आसानी हो जाएगा, तब बेस को बेस काट देंगे और डायरेक्ट ए संबंध बी का वैल्यू पुट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ बेस बराबर करने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, और जब थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो डायरेक्ट यहाँ पर लिख लीजिए, हमको क्या निकालना है, ए संबंधे बी संबंधे सी संबंधे डी का वैल्यू ज्ञात करना है। तो देखिए अब इसको देखिए, जब ये नाइन हो गया, इसमें गुणा करते हैं ये भी नाइन हो जाएगा, तो नाइन नाइन बेस बराबर हो जाएगा, ऊपर तीन के गुणा कर देंगे, तब उस पर तीन गुणा करते हैं, इसका ए संबंध बी का Ratio क्या हो जाएगा, दो संबंधे तीन। देखिए हम ऐसे पुट करते जा रहे हैं और क्वेश्चन को देखिए कितना इजी बना रहे हैं, आप देखते रहिएगा, बनाने का तरीका इजी क्वेश्चन। अब देखिए अब निकालना है बी संबंधित सी का Ratio, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ बेस चौदह यहाँ सात है, अब इसको चौदह बनाने के लिए हम क्या करेंगे, दो से मल्टीप्लाई कर देंगे। दो से मल्टीप्लाई केवल इसमें नहीं होता, पूरे में होता है, ये बात आप कॉमन सेंस लगाइएगा, ठीक है। अब दो से मल्टीप्लाई करिए चौदह, आज चौदह चौदह कट जाएगा, आज जब दो में दो गुणा करेंगे तो क्या होगा, चार होगा, तब ये चार हो गया तो यहाँ क्या हो गया, ये चार हो जाएगा, तब यानी कि बी संबंध सी के Ratio का अनुपात क्या हो जाएगा, चार संबंधे पाँच। तो यहाँ बी संबंधे सी के Ratio का अनुपात क्या लिखेंगे, यहाँ चार और संबंधे पाँच। ये है कॉमन सेंस, ये है क्वेश्चन को तेजी से करने का ट्रिक, यही है। क्वेश्चन से कहीं अलग से शॉर्टकट ट्रिक नहीं आता, यही ट्रिक है। देखिए हम कितना इजी क्वेश्चन को बना रहे हैं, देखते रहिएगा। अब देखिएगा इस क्वेश्चन को देखिए, अब बी संबंधित सी, अब देखिए यहाँ बेस मज बराबर करना है, तो बेस बराबर करने के लिए हम इसमें किसमें बराबर कर, इसी में गुणा करके बराबर कर सकते हैं, दस दस कर दें तो बेस कट जाएगा और ऊपर वाला उसका अनुपात निकल जाएगा। तो देखिए तो हम इसको क्या करें, अगर इसमें टू से मल्टीप्लाई कर दें, टू से, तो ये पाँच दूना दस हो जाएगा, और इसमें दो से गुणा करेंगे तो क्या होगा, तीन दूना छः हो जाएगा। यानी कि डी संबंधित सी का Ratio कितना आया, डी संबंधित सी का Ratio है, सी संबंधित डी का नहीं है, यानी कि डी का Ratio सेवन है और सी का कितना है, सिक्स है। तो उसको उल्टा करके ऐसे लिख दीजिए, सी संबंधे डी का Ratio, तब उल्टा करके लिखेंगे तब क्या होगा, सिक्स Ratio सेवन। बस यहीं पे कॉमन सेंस का क्वेश्चन का यही लोग फंस जाते थे, अब हम इसको सही कर चुके हैं। तो सी के सी के संबंध सामने क्या है, सिक्स Ratio, उसके बाद क्या है, सेवन। ये था क्वेश्चन का असली ट्रिक पकड़ने का। अब देखिए, देखिए तीन का पड़ोसी नहीं है, तो तीन का पड़ोसी नहीं है तो तीन इसका काम कर देगा, इसका भी काम कर देगा। अब पाँच का यहाँ पड़ोसी नहीं है तो पाँच इसका भी काम कर देगा। अब देखिए छः का यहाँ पड़ोसी नहीं है तो छः इसका भी काम कर देगा और इसका भी काम कर देगा, लेकिन चार का पड़ोसी यहाँ नहीं है तो चार भी इसका क्या करेगा, काम कर देगा, तो चार भी काम कर देगा। अब इसको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, अगर जो कटने वाला हो उसके काट दीजिए, जो नहीं कटने वाला उसको रहने दीजिए। तो देखिए इसको काट के आप चेक कर लीजिए, आप क्या कट रहा है क्वेश्चन, काट के देख लीजिए। देखिए तीन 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 और तीन दूना छः, ये तो कट गया। और भी कुछ कट रहा हो तो इसको काट लीजिए। देखिए दो दो दो, लेकिन दो इसमें नहीं आ रहा है। तो सही गाइस, अब इसको गुणा कर दीजिए, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, देखते रहिए कितना आसानी से क्वेश्चन है। देखिए चार दूना आठ, आठ दूना सोलह। अब देखिए छः चौको चौबीस Ratio. अब देखिए छः पचे तीस Ratio सात पचे पैंतीस। अब बताइएगा कितना आसानी से क्वेश्चन हम किए हैं। आपको अगर नहीं विश्वास हो रहा होगा तो एक बार प्लीज आप कोई भी बुक उठा कर देखिए इसी क्वेश्चन को कितना लॉन्ग प्रोसेस से किया और इसी क्वेश्चन को देखिए हम कितना आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व किए हैं। तो गाइस हम आप पे बिल्कुल हमारे पे एकदम ट्रस्ट कीजिए, हम एकदम बढ़िया मेथड आपको दे रहे हैं, ऐसे कोई देगा ही नहीं जो मेथड हम आपको दे रहे हैं। तो गाइस एकदम आप बेफिक्र रहिए, हम जो देने वाला कंटेंट एक नंबर एकदम बढ़िया कंटेंट दे रहे हैं, ताकि कहीं भी आपको कहीं भी जाए एग्जाम देने तो विद इन टेन सेकेंड के अंदर क्वेश्चन को आप करके आ सकते हैं। तो गाइस चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन करने, ठीक है गाइस।
सो गाइस चलिए।
देखिए ये क्वेश्चन हम बताए थे Ratio को बांटने वाला क्वेश्चन के टाइप का क्वेश्चन है, जो Ratio किस अनुपात में बांटते हैं उस प्रकार का ये क्वेश्चन है। बोल रहा है कि बारह सौ चालीस रुपया के राशि को ए, बी और सी को क्या किया जाता है, विभाजित किया यानी बांटा जाता है, जिसमें ए संबंध बी के Ratio का अनुपात कितना है, जिसमें बांटने का Ratio है छः संबंध पाँच है, और बी सम और बी संबंध सी को दस संबंध नौ के अनुपात बांटा जाता है, तो सी का हिस्सा कितना है, यानी कि बारह सौ चालीस रुपये हम पूछ रहे हैं कि सी का हिस्सा क्या है। तो पहले तो हम तीनों का हिस्सा निकाल लें, वो कैसे निकालेंगे, ए संबंधे बी संबंधे सी, बस पहले इसको सी का हिस्सा यहीं से निकलेगा, वो भी किस रुपयों में, वो अनुपात के रूप में निकले, यानी तीनों का अनुपात का वैल्यू अगर निकाल लें, वो तीनों का अनुपात वैल्यू किसके बराबर होगा, बारह सौ चालीस रुपया, क्योंकि बारह सौ चालीस रुपया जो है इन तीनों को ही तो बांटा जा रहा है। तो अगर तीनों का अनुपात हम निकाल लें, तीनों का अनुपात जो निकालेंगे वही तो बारह सौ चालीस रुपये के बराबर होगा, तो वहां से एक अनुपात का वैल्यू निकल जाएगा, जब एक अनुपात का वैल्यू निकल जाएगा तो सी के जो अनुपात उसमें मल्टीप्लाई कर देंगे उसका आंसर हो जाएगा। तो गाइस वही प्रोसेस जो पहले बताया तो वही लगने वाला। देखिए तो ए संबंध बी का अनुपात क्या है, सिक्स संबंध फाइव, बी संबंध सी का अनुपात क्या है, दस संबंध नौ, बस हो गया। अब इसका पड़ोसी नहीं है तो इसका पाँच काम कर देगा, दस का भी पड़ोसी नहीं है तो ये दस काम कर देगा। अब देखिए अब इसमें कुछ कटने वाला लगभग नहीं है तो इसको ऐसे गुणा कर दीजिए, साठ हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा पचास हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा नौ, ये क्या हो जाएगा नौ पचे पैंतालीस। एक चीज़ बताए से आप लोगों को कि Ratio को हमेशा सिंपल Ratio बनाया जाता है, एकदम काट कर वो सिंपल किया जाता है। इसको काट दीजिए तो ये कटेगा बारह से कितना बारह, ये पाँच के टेबल में कितना कटता है बारह पचे, बारह पचे क्या होता है साठ। अब ये कटेगा कितने पाँच करने पाँच, ये दस मिनट में हो जाएगा पन्ना पैंतालीस, यानी पाँच से तीनों कट गया, यानी कि दस संबंधे बारह संबंधे दस संबंधे नौ, यानी कि ये जो Ratio है, ये जो Ratio है वो किसके बराबर होगा, बारह सौ चालीस रुपये के बराबर होगा। यही Ratio किसके बराबर होगा, बारह सौ चालीस रुपये। तो ये कितना हो रहा है देखिएगा, ये देखिए दस दूना बीस, दस तीस इकतीस हो रहा है, यानी कि इकतीस Ratio का वैल्यू कितना है, इकतीस Ratio ये अनुपात है, एक से अनुपात कितना है बारह सौ, कितना है बारह सौ चालीस रुपया।
जब बारह सौ चालीस रुपया तो ये कितने मर्त में कटेगा, चार मर्त में कट जाएगा। काट के देख लीजिए, तो एक Ratio का वैल्यू का चार करने चार, यानी कि एक Ratio का वैल्यू चालीस आ गया। एक Ratio का वैल्यू चालीस हो गया। पूछा किसका है हमको, पूछा किसका है, सी का, और सी का अनुपात कितना है, नाइन, नाइन है। सी का अनुपात कितना है, नाइन है, तो नाइन गुणे एक अनुपात का वैल्यू कितना दिया है, चालीस, तो चालीस से मल्टीप्लाई कर दिए, नौ चौको छत्तीस, यानी कि सी का वैल्यू कितना आया, तीन सौ साठ रुपया उसका वो मिलेगा। कितना मिलेगा, तीन सौ साठ रुपया। अगर बी का पूछे कितना रुपया मिलेगा, तो बी का देखिए कितना आया, दस, तो इसमें मल्टीप्लाई कीजिए, सी तो करेंगे चालीस में दस का कितना होगा, चार सौ रुपया उसको मिलेगा। अब ऐसे इसको देखिए बारह चौको अड़तालीस रुपया इसको मिलेगा, किसको, बारह चौको अड़तालीस, चार सौ अस्सी रुपया किसको मिलेगा, ए को। ऐसे बांटा जाता है Ratio को। तो देख रहे हैं कितना स्टेप लगा, कितना स्टेप में क्वेश्चन किए, हमको लगा दो से तीन स्टेप में आंसर आ चुका है। तो गाइस यही है शॉर्टकट ट्रिक, क्वेश्चन का कहीं से अलग शॉर्टकट ट्रिक नहीं आता है, बस उसी को शॉर्ट बनाया जाता है। तो आशा करते हैं आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए, क्वेश्चन भेजिए, हम उसको सॉल्व करेंगे, या व्हाट्सअप नंबर उस पर कमेंट, उस पर क्वेश्चन को सेंड कीजिए, हम उसको सॉल्व करके भेजेंगे आपके पास गाइस। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो गाइस देखिए ये क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है। बोला है तीन संख्याओं का अनुपात दिया है, तीन संबंध दो संबंध पाँच है, और, और देखिए किन इनके वर्गों का योग, किनके, इन्हीं के वर्ग का योग, इनको वर्ग करके योग करने पे इतना आ रहा है, तो सबसे छोटी संख्या है। तो पहले इनका वर्ग कीजिए, इनका वर्ग करिए, लेकिन अगर हम डायरेक्ट यहाँ पर वर्ग कर दे नाइन और फोर, तो यहाँ पर देखिए वर्ग करेंगे तो क्यों वर्ग करेंगे, तो कभी भी स्क्वायर के रूप में देखिए पहले अगर हम आप सोचेंगे क्यों एक्स मान रहे हैं, उसका भी रीजन बता रहे हैं। अगर एक्स मान लीजिए, ये क्या होगा, three x ratio two x ratio five x. अब देखिए यहाँ एक्स मानने का रीजन ये है, या वर्ग बोला है यानी कि स्क्वायर के रूप में आएगा, इसीलिए यहाँ एक्स मान रहे हैं। अगर वर्ग नहीं बोलता तब नहीं मानते। सो गाइस देखिए अब बोला है इनके वर्गों का योग, तो इनके इनका वर्ग कीजिए पहले, तीन का वर्ग क्या होगा नाइन, एक्स का वर्ग एक्स स्क्वायर। अब फिर बोला इनका योग, तो योग माने जोड़ होता है, जोड़ लीजिए, फिर दो का वर्ग चार, एक्स स्क्वायर, एक्स का वर्ग क्या होगा एक्स स्क्वायर, फिर योग बोला तो योग कर लीजिए, पाँच का वर्ग क्या होता है पच्चीस, और इनका वर्ग बोला तो वर्ग कर दिए स्क्वायर। अब इनको जोड़ने पर कितना आ रहा है अठारह सौ बासठ। अब इसको जोड़ लीजिए, अब इसको आराम आसानी से जोड़ लीजिए, नौ चार तेरह, एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस एक्स स्क्वायर बराबर अठारह सौ बासठ। अब इसको जोड़ लीजिए, पाँच और तीन कितना होता है आठ, दो एक तीन, अड़तीस और एक्स स्क्वायर बराबर अठारह सौ बासठ। अब ये अड़तीस से ये कट जाएगा, एक कॉमन सेंस लगाइएगा, जो भी कटेगा यहाँ पर एक्स स्क्वायर है ना तो यहाँ वर्ग ही आएगा, तो ये कटेगा तो कितने वर्ग में कटेगा, उनचास वर्ग में कटेगा। आप काट के देख लीजिएगा, कभी भी यहाँ वर्ग ही आएगा। ये कॉमन सेंस क्वेश्चन में हमेशा आपको लगाना है। तब यहाँ एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, सेवन। जब एक्स का वैल्यू सेवन हो गया तो सबसे छोटा संख्या पूछा तो इसमें सबसे छोटा क्या है, दो है, दो है ना, दो सबसे छोटा संख्या है, तो यानी कि टू एक्स माने थे तो एक्स का वैल्यू पुट कर दिए कितना, सेवन, तो क्या हो जाएगा, चौदह। सबसे छोटा संख्या क्या हो गया, चौदह। देख लीजिए कितना आसानी से क्वेश्चन को हम लोग बना भी लिए। अगर यहाँ वर्ग नहीं बोला होता तब हम एक्स नहीं मानते, तब यहीं डायरेक्ट हम क्या करते, यहीं पे यहीं पे डायरेक्ट एक क्या करते, यहीं से अड़तीस होता, तब यहाँ एक Ratio का वैल्यू निकालते, तब यहाँ पर तब एक Ratio का वैल्यू उनचास होता, तब तब वहाँ डायरेक्ट मान पुट करता। लेकिन यहाँ वर्ग बोला है इसलिए हम एक्स माने हैं। तो गाइज उससे आप थोड़ा सा भी घबराइएगा। अगर आप एक्स नहीं मानते, अगर आप एक्स नहीं मानते तो हमेशा यहाँ मानते कि स्क्वायर है, तब इसको आराम से स्क्वायर करते, तब वन Ratio का वैल्यू कितना आता, सेवन आता, तब भी हो सकता है। लेकिन आपको एक चीज़ याद रखना रहता है, वहाँ पे क्या है, स्क्वायर वर्ग माना है तो स्क्वायर है, ये मानना था आपको, ठीक है गाइस। आप कर सकते हो वैसे भी, लेकिन स्क्वायर मानना पड़ेगा। सो गाइस अब देख चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गाइस आइए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बोल रहा है चौरानवे रुपये को दो भागों में बांटा गया, जिसमें पहले भाग का एक बटे पाँच भाग और दूसरे भाग का एक बटे आठ भाग का अनुपात कितना है, तीन संबंध चार। यानी कि पहले भाग का एक बटे पाँच भाग, जैसे जैसे क्वेश्चन बोला वैसे कर रहे हैं, और दूसरे भाग का, दूसरा मान लें, दूसरे भाग का एक बटे आठ भाग का अनुपात कितना दिया है, तीन संबंध चार। तो बोल रहा है कि पहला भाग ज्ञात कीजिए, यानी कि इसका पहला भाग का मान ज्ञात करने के लिए बोल रहा है। तो इसको आप पहले सॉल्व कर दीजिए, यानी कि फर्स्ट भाग बटे सेकेंड भाग। तो देखिए अब ये क्या होगा, आठ ऊपर चला जाएगा क्योंकि आठ ऊपर जाएगा, और ये क्या होगा, फाइव नीचे आ जाएगा, तो बराबर क्या होगा, तीन बटे चार। अब इसको हल कर दीजिए, फर्स्ट भाग बटे सेकेंड भाग बराबर क्या हो जाएगा, इसका तिरकली गुणा हो जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा तो ये पाँच तिहाई पंद्रह हो जाएगा और ये आठ चौको बत्तीस हो जाएगा। इतना हो गया। अब देखिए फर्स्ट भाग सेकेंड भाग का अनुपात मिल गया, यानी फर्स्ट भाग पंद्रह अनुपात में है और सेकेंड भाग किस अनुपात में, बत्तीस अनुपात में। अब देखिएगा इसमें क्या बोल रहा है, इन अब इन दोनों जो दोनों अनुपात है यही कितना है, चौरानवे रुपये के बराबर है। तो इनको दोनों को दो जोड़ दीजिए, वही चौरानवे रुपये के बराबर होगा। तो देखिए पाँच दो सात, तीन एक चार, यानी सैंतालीस के अनुपात का वैल्यू कितना दिया है, चौरानवे, चौरानवे रुपये दिया है। तो एक अनुपात का वैल्यू क्या हो जाएगा, दो मर्त में कट जाएगा, सैंतालीस में चौरानवे, ठीक। तब एक Ratio का वैल्यू निकल गया। हमको ज्ञात क्या करना था, फर्स्ट भाग पूछा है इसमें, तो फर्स्ट भाग का अनुपात क्या है, पंद्रह, तो पंद्रह का वैल्यू ज्ञात करना है, तो इंटू क्या करेंगे, एक, एक का अनुपात का वैल्यू कितना है, दो, तो दो से गुणा कर दीजिए, पंद्रह दूना तीस, यानी फर्स्ट भाग कितना रुपया है, तीस रुपया है। अगर सेकेंड भाग पूछेगा तब क्या करेंगे, बत्तीस में क्या करेंगे, यहाँ से दो से गुणा कर देंगे, दो दूना चार और तीन दूना छः, चौंसठ रुपये। अब दोनों को जोड़ देंगे तो चौरानवे रुपये। कितना आसानी से क्वेश्चन देख लिए हम बना रहे हैं। आपको हम आशा करते हैं कि आपको समझ में ही आ रहा होगा, क्वेश्चन बहुत ईजी है, बहुत आसानी से हम लोग कर भी रहे हैं। तो गाइस अब चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए ये नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, दिया है यदि P संबंध Q संबंध R का अनुपात क्या दिया है, एक संबंध दो संबंध चार, तब P, तब करणी में five P square plus Q square plus R square का वैल्यू ज्ञात करना है। तो सबसे पहले अब इसको करणी में ले जाना है, तो सबसे पहले P बराबर यहाँ देखिए P का वैल्यू क्या मानेंगे, Q का वैल्यू ये है, R का वैल्यू ये है। तो P बराबर मान लीजिए क्या, x मानेंगे तो वन एक्स, तो वन लिखेंगे नहीं, P बराबर x मान लिए। अब Q बराबर देखिए, Q बराबर क्या दिया है, टू एक्स मान लीजिए। अब देखिए और उसके बाद क्या है, R बराबर क्या मान लें, फोर एक्स हो गया। अब देखिए अब यहाँ पर इसका मान पुट कर दीजिए, देखिए फाइव हो गया। अब पी की जगह पर क्या है, x है, तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, पी वैल्यू स्क्वायर में है तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस आगे देखिए टू एक्स, क्यू का वैल्यू टू एक्स, तो टू एक्स टू का वर्ग करेंगे तो क्या होगा फोर, हाँ एक्स का वर्ग करेंगे तो एक्स स्क्वायर होता है, ठीक है। अब देखिए आर स्क्वायर है तो फोर का वर्ग करते हैं क्या होगा सोलह, और एक्स स्क्वायर का वर्ग करेंगे तो क्या होगा एक्स स्क्वायर, एक्स का वर्ग करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको और भी सॉल्व कर लीजिए, ये जोड़ लीजिए सोलह चार बीस पाँच पच्चीस, और एक्स एक्स जोड़ देंगे तो एक्स स्क्वायर, ये हो गया। अब क्या करना है, अब ये, अब ये किसका वर्ग है, पाँच का वर्ग है, करणी से हट जाएगा तो यहाँ पाँच हो जाएगा, और ये भी स्क्वायर है तो ये एक्स हो जाएगा। अब क्या करेंगे, देखिए जो हम लोग को आंसर दिया है पी के टर्म में, क्यू के टर्म में, आर के टर्म में दिया है, तो यहाँ से पी बराबर क्या दिया है एक्स, तो पी यानी एक्स बराबर पी, तो यहाँ पर क्या करेंगे फाइव एक्स क्या रख देंगे पी, यानी कि फाइव पी आंसर मार देंगे डायरेक्ट। देखिए ऐसे क्वेश्चन आता है एग्जाम में और बहुत इजी क्वेश्चन है, देखिए कितना आसानी से क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व भी किए हैं, और आशा भी करते हैं कि आप भी ऐसे एग्जाम में जल्दी से जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। जितना हमको टाइम लगे बस समझाने में, अगर हम ये क्वेश्चन करेंगे तो विदिन हमको लगता है बीस सेकेंड के अंदर सारा का सारा क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। सो गाइस अब चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सो गाइस देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें क्या करना है, यदि एक संबंध y के वैल्यू दिया है तो बस इसमें पुट करके इसका मान ज्ञात करना है। तो एक संबंध y के वैल्यू दिया तो x बराबर कितना हुआ टू, और y बराबर कितना दिया है थ्री, यहाँ से डायरेक्ट आंसर दिया है, बस इसमें पुट कर दीजिए थ्री, और x के पर क्या दिया है टू, तो टू से गुणा कर दीजिए, प्लस अब देखिए टू गुणे y की जगह क्या दिया है तीन, तो तीन से गुणा कर दीजिए, बस जैसे बोला वैसे करना है। नाइन गुणे एक्स जगह पर क्या दिया है टू, तो टू से गुणा कर दीजिए, प्लस अब देखिए y फाइव इंटू वाई जब क्या दिया तीन, तीन से गुणा कर दीजिए, बस इसको ऐसे ही सॉल्व करना है। देखिए तीन दूना छः प्लस तीन दूना छः बटे क्या हो जाएगा नौ दूना अठारह। अब देखिए नौ दूना अठारह, पाँच तिहाई पंद्रह, छः छः बारह हो जाएगा ऊपर। अब देखिए ये आठ आठ पाँच कितना होता है तेरह के तीन होता है, हासिल एक होगा एक एक दो दो एक तीन तैंतीस। अब इसको कर दीजिए और किससे कटेगा तीन से ही कट जाएगा, क्या इससे कटेगा देखिए तीन चौको बारह, तीन एक तीन, तीन एक तीन, यानी कि चार बटे ग्यारह। देख रहे हैं कितना आसानी से, कुछ इसमें क्वेश्चन में नहीं था, बस क्या करना था, एक्स और वाई का वैल्यू इसमें पुट कर देना था, बस आंसर आ जाता था। गाइस अब चलिए अब देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। सो गाइस आज के लिए इतना ही रखते हैं क्योंकि टाइम ज़्यादा हो चुका है। तो गाइस अब कल हम लोग पढ़ेंगे क्या, क्या पढ़ेंगे, सिक्कों के आधारित क्वेश्चन, यानी सिक्कों पर कितना क्वेश्चन बनता है, हर बहुत सारे एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछता है। तो गाइस सिक्कों का जो सिक्कों वाला जो क्वेश्चन होता है बहुत ही इंपॉर्टेंस होता है, बढ़िया से बढ़िया लड़के लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, कब सिक्के दे देगा तो कब सिक्कों के रुपये का अनुपात पूछेगा तो कब रुपया देगा, सिक्के का अनुपात, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। सो कल आप मेरे साथ एक बार सिक्के वाला क्वेश्चन पढ़ लीजिए। सो गाइस मैं पूरा गाइडेंस देता हूँ कि दोबारा आपसे कभी भी सिक्के वाला क्वेश्चन कभी भी गलती नहीं होगा। और उसमें इस देखिए अनुपात समानुपात में ऐसे ऐसे हम आपको नया नया चीज़ आपको सिखाएंगे जो आपने कभी नहीं सीखा होगा। ये आप एकदम अपने माइंड में बैठा लीजिएगा, बहुत कुछ आपको हम देने वाले हैं। अभी हम कुछ नहीं, अभी तो अनुपात समानुपात का एकदम अभी बेसिक आपको समझिए पड़ रहा है, अभी शुरुआत है, अभी आगे बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन आपको मिलेगा और वो भी एकदम शॉर्टकट ट्रिक से लगाने के लिए भी आपको बताएंगे। सो गाइस प्लीज कोई भी अगर प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और एक स्क्रीन पे हम आपको क्वेश्चन दे रहे हैं उसको आपको सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, और बताना कंपलसरी है ताकि पता चले कितने लोग कितने लोग कंटिन्यू देखते हैं, कितने लोग कंटिन्यू पढ़ाई कर रहे हैं, कितने लोग डेडिकेशन से यानी पढ़ाई एकदम रेगुलर वे से कर रहे हैं। ये तो नहीं है कि केवल आते हैं फर्स्ट तो एक दो तीन मिनट देखेंगे बस हो गया, ऐसे नहीं। पढ़ाई का मतलब शुरू से लास्ट तक वीडियो देखना पड़ता है, तब जाके कंसेप्ट क्लियर होता है, वरना कंसेप्ट क्लियर नहीं हो पाएगा। गाइस प्लीज़ कोई प्रॉब्लम हो कोई भी तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछे, या स्क्रीन में मेरे व्हाट्सअप नंबर जो दिए थे आपको उस पर आपको मैसेज कीजिए, क्वेश्चन सेंड कीजिए, हम आपको पर्सनली रिप्लाई करेंगे और प्रॉब्लम को सॉल्व भी करें। तो गाइस आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं कल। जय हिंद, जय भारत।